नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आज हमने लाए हैं आप लोगों के लिए बिग प्रॉन। आप लोगों को पता होगा कितना टेस्टी होता है प्रॉन। आज हम बनाएंगे बिग प्रॉन ग्रेवी। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी ज़रूर दबाएं ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले।
हमारे चैनल
वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए ताकि सब बना सके बिग प्रॉन tasty gravy.
देखिए हमने यहाँ पर रिवर के बड़े बड़े प्रॉन लिए हैं, इसको अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। इसको मैरिनेट करते हैं। मैरिनेट करने के लिए हम यहाँ पर वन टेबलस्पून नमक, वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर सब लिए हैं। अब इसको अच्छे से मैरिनेट करते हैं हाथों से ताकि अच्छे से घुल मिल जाए मसाला में। हमने इसको अच्छे से मिला लिए हैं मसालों में। मन देखिए हमने प्रॉन को मसाला में अच्छे से मैरिनेट कर रहे हैं एक एक कर कर, ताकि अच्छे से घुल मिल जाए मसाला में। तो इसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट आता है, मतलब अच्छा आता है। देखिए हमने इसको मैरिनेट कर लिए हैं। अब इसका नेक्स्ट स्टेप को जाते हैं। कढ़ाई में टू टेबलस्पून ऑयल लेंगे। अब इसमें प्रॉन को डालेंगे। मैरिनेट किया गया प्रॉन को हम यहाँ पर डाल रहे हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने इसको यहाँ पर मिक्स करें। देखिए मिक्स करके दस मिनट तक कवर कर लेते हैं। देखिए इसका प्रॉन का पानी निकल रहा है। इसी पानी से हमें पकाना है ताकि टेस्ट अच्छा आएगा। देखिए हमने यहाँ पर बिग प्रॉन को फ्राई करें। इस पानी में थोड़ा थोड़ा देखिए छोटा छोटा कुछ दिख रहा है आपको, वही इसका रस है, बिग प्रॉन का रस है। अब इसको थोड़े देर तक कवर कर लेते हैं, थोड़ा पक जाए। देखिए दोस्तों हमारा प्रॉन पक गया है, लेकिन थोड़ा थोड़ा पानी इसमें बाकी है। पानी जो निकला था प्रॉन से वही पानी में अब इसको फ्राई करेंगे दस मिनट तक। हमारा फ्राई हो चुका है। अब मसाला को डाल रहे हैं। अब ये मसाला में हम इसको प्रॉन को फ्राई करेंगे। पाँच मिनट फ्राई करके फिर से इसको कवर कर लेते हैं ताकि मसाला में थोड़ा पक जाए। मसाला तो हमारा थोड़ा थोड़ा सूख गया है, अब कुछ बाकी है। अब इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे मसाला के लिए। अब स्वाद मुताबिक नमक डालेंगे। अब इसको फ्राई करेंगे। देखिए मसाला सूख गया है। अब इसको अच्छे से हमें फ्राई करना है। जितना सारा पानी है मसाला में सब सुखाना चाहिए हमें। सूखा मसाला बना के सूखा मसाला में हम इसको फ्राई करेंगे।
फिर से इसको पाँच मिनट तक कवर कर लेते हैं ताकि थोड़ा मसाला घुल मिल जाए prawns में। देखिए देखिए मसाला से कितने बबुल बबुल आ रहे हैं। ये अच्छे से पक रहा है। अब इसको अब चाहे तो इसमें गरम मसाला डाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर चिकन मसाला डाल रहे हैं वन टेबलस्पून चिकन मसाला डाल दिए। अब इसको अच्छे से हम यहाँ पर फ्राई करेंगे। चिकन मसाला डालकर फ्राई करना है, नट गरम मसाला। चिकन मसाला डालकर हम यहाँ पर अच्छे से फ्राई करेंगे prawns को। जैसे आप चिकन को फ्राई करें उसी तरह prawns को फ्राई करेंगे। देखिए कुछ मसाला बाकी नहीं है, मसाला और prawns सब मिलजुल गए हैं। आपको बस prawns ही दिखेगा, मसाला कुछ नहीं दिखेगा। अच्छे से मिलजुल गए हैं। हमने prawns को मसाला में अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। अब इसमें ग्रेवी के लिए यहाँ पर हम पानी देंगे। एक कप पानी दिए हैं, देखिए एक कप पानी दे दिए हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए सब अलग हो गए मसाला और prawns. अब इसको 10 मिनट तक कवर कर लेते हैं। देखिए कितने अच्छे से पक रहे हैं। ऑयल ऊपर दिख रहा है, मतलब अच्छे से मसाला को हमने यहाँ पर फ्राई किए हैं। याद रखिए टेस्टी ग्रेवी बनाने के लिए मसाला में हमारे prawns को अच्छे से फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद उसमें दो कप पानी देंगे, फिर से कवर करके उसको बॉईल करेंगे, देन अच्छा टेस्ट आएगा। देख देखिए दोस्तों हमारा big prawn tasty gravy ready है। आइए इसको सर्व करते हैं। कितने अच्छा बना है देखिए, और इसका ग्रेवी मस्त है। बस आप एक बार खा लिए तो दोबारा खाने का चाहत बढ़ जाएगी। आपको इस प्लेट में ग्रेवी नहीं दिख रहा है, इसलिए हम यहाँ पर दूसरे प्लेट में आपको ग्रेवी दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा बना है बिग prawn tasty gravy, खाने में बहुत टेस्टी है दोस्तों। हमारे वीडियो को एक लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी के लिए। थैंक यू दोस्तों for watching.
Thank you for watching. Thank you for watching.